प्रिभक्तों जय स्री राम आज हम स्री मत्भवत गीता के दूसरे का अध्याय का महत्म उसके इसलोग और उसका हिंदी अर्थ सुनाएंगे किर्पया आप इसे सुने और भगवान की भक्ति प्रात करें स्री मत्भवत गीता के दूसरे अध्याय का महत्म स्री भगवान जी कहते हैं लचमी प्रिधम अध्याय के महात्म का उत्तम उपक्ख्यान मैंने तुम्हे सुना दिया अब अन्य अध्यायों के महात्म श्वन करो द्रच्छ देसा में बेद बेता प्रमारों के फुरंदर पुर नामक नगर में स्रीमान देव शर्मा नामक एक पिद्वान रहते थे वे अतितियों के पूज़क, स्वाध्य सील, बेद सास्त्रों के रिशेशक यगों का अनुष्ठान करने वाले थे और तफस्यों के सदा ही प्री थे उन्होंने उत्तम द्रब्बों के द्वारा अकनी में हवन करने के लिए दीड काल तक देवताओं को त्रब्ब्ध किया किन्त उन्धर्मात्म प्राम्भर को कभी सदार रहने वाली शान्ती ना मिली वे परम कल्यान में तत्तो का ज्ञान प्राप्त करने की इच्छा से प्रददिन प्रचुर समाध्यों के द्वारा सत्त संकल प्वाले तपश्विंगी शीवा करने लगी। इस प्रददिन प्रदवी पर उनके समझ एक त्यागी महात्मा प्रकट हुए। वे पूर अनववी अकांछा रहीत नासका के अगर भाग पर दस्टी रखने वाले थे। तद सांत चित थे। निरंतर परमात्मा के चितत में संगलन होवे सदा आनद विपवो रहते थे। देवशर्मा ने उन्नित संतुष्ट पस्वी को सुद्ध भाव से पढ़ाम किया और पूंचा महात्मन मुझे सांती में इस्तिती कैसे प्राप्थ होगे। तब उन आत्म ज्यानी शंत ने देवशर्मा को सौपुर ग्राम के निवासी मित्रवान को जो बकरियों का चरवाहता परचय दिया और कहा कि वहीं तुम्हें उप्देश देगा। ये सुनकर देवशर्मा ने महात्मा के चरणों की बंदना की और समध साली सौपुर ग्राम में पहुँचकर उसकी उत्तर भाग में एक बिशाल बन देखा। उसी बन में नदी के किनारे एक सिला पर मित्रवान बैठा था। उसके नेत्र आनंद से रिश्चल हो रहते वे अपलग दिश्टी से देख रहा था। वे इस्थान आपस का सुभाविक बैठ छोड़कर एकत्तित हुए पस्पर विरोधी जंदों से घिरा हुआ था। महा उद्यान में मंद मंद वायू चल रही थी। म्रगों के जुंड सांत भाव से बैठेते और मिद्रवान दया से भरीवी आनंद मैं मनों हारनी गश्टी से प्रतिवी परमानों अम्रचल रहा था। इस रूप में उसे देख कर देव शर्मा का मन प्रशन्न हो गया। वे उच्शुक होकर बड़ी बिने के साथ मित्रवान के समीव गए और जग उनका ध्यान का समय समात हो गया उस समय उन्होंने अपने मन की बात पूछी। महा भाग मैं आत्मा का ग्यान प्राथ करना चाहता हूँ। मेरी इस मनोरत की पूर्ती के लिए मुझे किसी ऐसी अपवाय का अपदेश कीजी जिसके द्वारा सिध्धी प्राथ हो चुकी हो। देवशर्मा की बात सुनकर मित्रवान ने एक छण तक कुछ विचार किया। उसके बाद इस प्रकार का विद्वन एक समय की बात है। मैं बनके भीतर बक्रियों की रच्छा कर रहा था। इतने में ही एक ब्याग पर मेरी दस्टी पड़ी जो मानो सब को गस लेना चाहता था। मैं मृत्तू से डरता था। इसलिए ब्याग को आते देख बक्रियों के जुन्ड को आंगे करके वहां से भाग चला। किन्तु एक बक्री तुरंती शारा भै छोड़ कर नदी के किनारे उस बाग के पास भी रोक टोक चली गई। फिर तो ब्याग भी देश छोड़ कर चुपचाप खड़ा हो गया। मुझे उसे इस अवस्ता में देखकर बक्री बोली ब्याग तुमें तो अभीस्ट भोजन ब्याग थुआ है। मेरे सरीच से मास निकाल कर प्रेमपुवग खाओ ना तुम इतने देर से क्यों खड़े हो तुम्हारे मन में मुझे मारने खाने का विचार क्यों नहीं हो रहा है। ब्याग बोला बक्री इस इस इस्थान पर आते ही मेरे मन से देश की भावना खतम हो और मेरा मन शान्त हो गया है। ब्याग के कहने पर बक्री बोली ना जाने में कैसे निर्वे हो गई हूं इसमें क्या कारण हो सकता यदि तुम जानती हो तो बताओ ये सुनकर ब्याग ने कहा मैं भी नहीं जानता चलो सामने खड़े हुए इन महापुरुस से पूछें ऐसा निसे करके वो दोनों वहाँ से चल दिये। उन दोनों की शुभाओं में ये पिचितर परवर्तं देकर मैं बहुत भी समय में पड़ा था। इतनी में उन्होंने मुझ से आकर प्रस्णिगिया। वहाँ ब्रच की साफ़खा पर एक बानर राज रहता था। उन दोनों के सा तर जो बहुत बड़ा मंदर है उसके ओर दिखो इसमें ब्रह्मा जी का स्थापित के हुआ एक स्यूलिंग है पूर काल में यहां सुकर्मा नामक एक बुद्धिमान मादमा रहते थे जो तपिश्या में संगलन होकर इस मंदिर में उपाशना करते थे वे बन में से फूलों का संगल कर कर लाते और नदी के चल से पूझने भगवान शंकर को इसनान करा कर उनी से उनकी पूझा किया करते थे इस प्रकार अराधना का कार करते वे शुकर्मा यहां निवास करते थे बहुत समय के बाद उनके समीब किसी अधिधी का आगमन हुआ शुकर्मा ने भोजन के ये फल लाकर अतिती को अर्पन किया का बिद्वन में किवल तत्व ग्यान की इच्छा से भववान शंकर की अराधना करता हूँ आज इस अराधना का फल पर प्रिक्खो कर मुझे मिल गया ये कि इस समय आप जैसे माह पुरुष ने मुझे पर नुके किया है सुकर्मा के ये मतुर बचन सुनकर तबस्या के धनी महात्मा अतिती को बड़ी प्रसंता हुई उन्होंने एक सिला खंट पर गीता का दूसरा अध्याय लिग दिया और ब्रामन को उसके पार्टियों अभ्यास के लिए आग्या देती हुए कहां ब्रामन इससे तुमारा आत्म ग्यान सम्मंदी मनुरत अपने अपसफल हो जाएगा यू कहकर यू गुतिमान तबस्वी सुकर्मा के सामने ही उनके देखते देखते अंतरधान हो गए सुकर्मा बिस्मित होकर उनके आदेश के अंशार दंतर गीता के दूतियत है का भ्यास करने लगे दंतर दीर काल के प और रावदेश आदी की बधाएं दोज हो गई इतना ही नहीं उन इस्थानों में भूम प्यास का भी कस्ट जाता रहा कतब है का सरुथा अभाव हो गया ये सब दूतियत है का जब करने वाले शुकर्मा ब्राम्मर की तपस्या का ही प्रभाव समझो मित्रवान कहते हैं बा दूतियत है को मैंने देखा और पढ़ा उसी की आब्रति करने से मैंने तबस्या का पालिया अताभद पुरुष तुम सभी सदा दिती अध्याएं की ही आप प्रति किया करो ऐसा करने पर मुक्ति तुमसे दोग नहीं रहेगी स्री भगवान कहते हैं प्रिये मित्रवान के इस प्रिकार आदेश देने पर देव सर्मा ने उसका पूजन किया और उसे प्रणाम करके कुद्रंदर पुर्की राएगी वहां किसी देवाले में पुरोक्त अत्म ज्यानी महत्मा को पाकर उन्होंने ये सारा पिताम में बेदन किया और सबसे पहले उन्हें से दुति अध्याय का पार करने लगे तब से उन्होंने अनुद्य प्रसंसा के योग परमुपत को ब्याद कर लिया लच्मी ये दुति अध्याय का उपख्ञान कहा गया है श्री कश्नाय नमाः श्री मद भगवत गीता के दुति अध्याय के सल्सक्रट के इसलोग ओम श्री परमात में नमाः अध्य दुतियो अध्याया संजे उवाच तम तथा क्रप्या विस्ट मस्रू पूर्णा कुले छडम विसी दंत मिदम वाक मुवाच मदुश्योंतिना स्री भगवालवाच प्रतिस्त्वा कस्मन मिदम विस्मे समुपिस्तम अनार जुस्टम स्वर्गम कीर्ती कर्मर्जुन किलेव मा इस्म गमा पार्थ नैतत्तु यूप पद्धते छुद्रम हिदे दौगल्यम त्यक्तूतिस्ट परम्त अर्जुनवाच कथम भीष महम चंखे दोणम चा मदुशूदन इस भी प्रतियोध स्यामी पूजार्याह वरिशूदन गुरुन हत्त्वा ही महानुभावान स्रेयो भोक्तुम भैच मपिये लोके हत्त्वार्थ कामास्तू गुरुने है भुण्जिय भोगान रुधिर जये में यदि वानो जये यू यानियो हत्त्वा नजिजी विशा मस्ते अवस्तता प्रमुखे धार्थ रास्टा कारपण दोसों पहत सुभावा प्रच्छामी त्वाम धम में सम्मूंग चेता यच्छेया स्यात्री स्चितम गुरुही तनमे सिस्यस्ते अहिम साधिमाम त्वाम प्रपण्नम नाही त्रपश्यामी मा पनू धाद यच्छोक मुझो सड मिंद्रियानाम अवाप मुमा वा सब पत्र मिधम राज्याम सुरानाम पिचादी पत्यम संजेव आज एव मुक्तवा हिसी केशं गुडा केश परंतप ना योध सै इती गोविंद मुक्तवा तूश्रिम बभूव तमू आज हिसी केशा प्रहिस्तिव भारत सेन येरू भयोर मद्धे भी सी दल्त मिदम भचा दश्वा इसलोग अव ग्यार्वा इसलोग दूश्रे अध्या का स्री भगवान वाज असोच्यान ने वसोच इस्तुम प्रग्या वदाज भागस भास से गता सून गता सूनस्च ना नुसोचंती पंगिताहा ना तुवे वाहम जातू नासम ना तुम नेमे जनाधिपा ना चैव ना भविश्या महा सर्वे वयमतह परम देहिनो असमिन यथा देहे कुमारम यवनम जरह तथा दिहांतर प्राप्तीर धीर इस्तत्र ना मुहायती मात्रा इस्पार्शास्तू कौनते सीतोष्न सुख दुखिताहा आगमा पाइनो अनित्या इस्तान इस्तती छसु भारत यमहीना व्यथैन तेते पुरसम पुरुस रसव सम दुख सुखम धीरम सो अमरत तुआ कल्पते ना से तो विद्धते भावो न भावो विद्धते सता उभेवर अपी दिस्टो अन्थ इस्त्वैन यो तत्त्वै दर्सवी अभिनासी तू तद्विदी येन सरुमिदम ततम बिनासम बेये स्यास ना कस्चित करतू मैं रहती अन्त वंत इमीदी हा नित्ति स्यो किता शरीर ना अनाशिनो अप्रमेस तसमादू धैसो भारत या एनम बेत्ती हंतारम यस्चैनम अन्यते हतम अभोतो ना बिजानी तो ना यम हंती न हन्यते नजायते मृते वाकत दाची त्रायम भूत्वा भाविता वानभूया अजो नित्या सास्तो अयम पुराणो ना हन्यते हन्यमाने सरीरे दूशरी अध्याय के 20 स्लोक शंपन हुए अब 2100 स्लोक पढ़ने जा रहे हैं बेदा बिनाशिनम नित्यम या एनम जंब्यययम कथम्षा पुर्षा पार्थ कम खात यंती हंती कम वानसांसी जिल्णान यथा बिहाय नवानी ग्रहनाती नरो अपराणी तथा शरीराणी बिहाय जिल्णाने न्यानी संयाती नवानी देखी नैनम चिदंती सस्द्राणी नैनम दहती बावकान चैनम किले देन त्या पोन असोक यती मारूता अच्छे दू आयम दाय हो आयम किले शो असोक शे एवचा नित्या शर्वगता इस धानोर चलो आयम शनात नहा अभ्यक्तो आयम चिंदियो आयम विकारियो आयम उच्छते तसमा देवं विदी त्वैनम नानु सोच तुम रहसी अद चैनम नित्य जातम नित्यम वामन शे मृतम तथा पितम महा भावो नैवं सोच तुम रहसी जातस ही धुरो मृत्यूर धुर धुरुवं जनम्रतस चा तसमाद परिहारे अर्थे ना तुम सोच तुम रहसी अभ्यक्ता दीन भूतानी विक्त मध्यानी भारत अभ्यक्त नित्नाने नियो अतत्त्र का परिदेवना आश्चर्वत पस्यती कस्ची देनम आश्चर्वध्यदती तथे वचान्या आश्चर्वच्यन मन्या सुनोती सत्वा पेनम बेदना चयो कस्जिताम स्री मदभगत गीता के दूश्य अधाय के तीस इस लोग शंपन हुए अब हम 31 इस लोग पढ़ने जा रहे हैं स्वधर्म मपी जावेच ना विकन विकम्पितु मर्म रहे सी धर्म्याद युद्धा छेयो अन्य यत चत्रियस ना विद्धते यत रच्या चूप पत्रम श्रक द्वारं पाभरतं शुखिना चत्रिया पार्दल बंदे युद्ध मीद दसं अध्ध चेतो मिमं धर्मयं चाहित्वा पापम वापस्यसी अगीर दिम्चापी भूदानिकत ये स्यंदिते अभ्यव्याम संभावितस चाकीर तीर मर्नाद तीरिच्यते भयाद राणा दूपर तम्मन स्यंदे तौम महारता ये साम्चतों बहुमतो भूत्वायास्यसी लागवम अवाच वादांस बहुन वदिस्यंदित वाहिता निंदन्त इस्तों चामर्थयम ततों दुखतरमनूकिम हतो अव प्रापस्यसी स्वर्गम जित्वा वभूचे से महीम तसमादूतिस्ट कौनते युद्धाय कृत निश्चया सम सुख दुखे समे कृत्वा लावा लावो जया जयो ततों यद्धायुजे सुनैवम पापम वापस्यसी एसाते अभियता शांके बुद्धिर योगे तुमाम शुड़ू बुद्ध्यायुक्तो यया पार्थम कर्म बंधम प्रहास्यसी नेया अभिक्रमनासो वस्ती प्रति ये वायोना विद्धते शल्प शल्पम प्यसस धर्मस से तरायतो मैं तो भयात स्रीमत भगवत गीता के दूसरे अध्याय के 40 इस लोग संपढ़ हुए अब 41 माई इस लोग पढ़ने जा रहे हैं ब्यवय वसायत में का बुद्धी रेके है कुरुनंदन बहुशा का यानन अंतास्च बुद्धियो अप्य वसाई नाम यामिमाम पुस्पिताम पाँचम प्रवदंद वीपस्चिताः वेदवाधरत पार्थ नान्यद इस्ती दीवाधिनह कामात माना श्रग पराः जन्म कर्म फल प्रदाम कृरिया विशेज भहुलाम भोगवसवर गतिम प्रती भोगवसवर पसकता नाम तया पहत चेत साम ब्याव सात्म का वुद्धी समाधोन बिदियते त्रैगुण बिसिया बेदा निस्त्रै गुणेयों भैवार जुन निद्वंदो नित्त सत्वस्तो निर्योगछें आत्मवान यावानर्थ उदपाने शर्वत हा शंपलू तोदिके तवान सर्वेशू बेदेशू ब्रहमाढस बिजानता कर्माडी आधिकारस्ते मापलेसू कताचना करमली वाधिकारस्ते मा फढे सुवदाचन मा खर्म फढे तुर भूरुमा ते संगो अस्तु अ इस्त्वय करमली योगस्ते कुरू करमाली संगंत्यक्त्व धनंजे आसिद्धै सिद्यो समो भूत्वा समुत्वं योग उच्चते दूरेल हावरं करम बुद्धियोगा बुद्धी योगा दिधनन जय यो बुद्धो शर्णम न विच्छ क्रपणा फल हे तो वहाँ बुद्धी युक्तो जहाती उभेसु दिस सूक्रत दुस्क्रते तस्मा धोगाई युजस्व योगा कर्मशु कौशलम स्री मदभवद गीता जी के दूसरे द्धाय के पचास स्लोक्षम पढ़ हुए अब इंक्याम मन श्लोक पढ़ने जा रहे हैं कर्मजम बुद्धी युक्ता ही फलम त्यत्वामनेशना जन्म बंधन जन्म बंध विनिर मुक्ता पदम गच्छंत नामयम यदा ते मोह कलिलम पुद्धीर ब्यती तरिस्यती तदा गंतासी निर्वेदम सुरुतव्यस सुदसचा सुरुती वीप्रती पत्रा ते यदा इस्थास यती निश्चला समाधा वचला बुद्धी इस्थदा योगम वापस्यसी अर्जुन वाच इस्थत प्रग्रस का भासा समाधी इस्थस केसों इस्थत धी किम प्रभासेद किमासीद प्रजेद किम स्री भगवान वाच जाहाती यदात कामान सरवान पार्थ मनों कतान आत्मिनिये वात मना तुस्टा इस्थत प्रग्यस्त दुच्यते दुखे स्वनू दुई गन मना दुई ग्रमना शुकेशु विगत इस्प्रया बीदराग भैकरोधा इस्थत धीर मुनी रुच्यते या सर्वत्रान भी इसने है इस्तरे इस्तत ते प्राप्ट सुभा सुभम ना भी नंद तिना देश्टी तस्य प्रग्या प्रदिस्ट दुच्यता यदा संघरते चायम कूरमो अंगा नीव शर्वशा इंद्रयाणी इंद्रियार थे भैस्त प्रग्या प्रदिस्ट दुच् रसु अप्यस परम्दिस्ट्वा निर्वत तर्ते नी वर्त तर्ते यत तो हापिकों देपुर्शस विप्यस्चिता इंद्रियाणी प्रमाथीनी हरंती प्रसभम मना गीताजी के दूसरे अध्याएके 60 स्लोक्षम पण हुए अब 61 स्लोक सुनिये तानी शर्वानी सयम में युक्त आसीत मतपरा बसे ही यसेंद्रियाणी तस प्रग्या प्रदेश्टता धायतो विश्यान युन्ष्य धायतो विश्यान फुन्ष संगस्ते सूप जायते संगात संजायते कामात क्रोधो अभिजायते क्रोधोध भवति समोह समोह इस्मर्थी भ्रमाह इस्मर्थी भ्रंशात वुध्धी नासो वुध्धी नासात प्रणश्यती राग्देश विउक्त श्तु विश्यान इंद्रिये स्चरन आतम बस्यायता आत्म बश्यर विधे आत्मा, प्रसादम धीक अच्छती, प्रसादे सरुधुखाना महानी रस्यों पचायते, प्रसंद चेत सुरुहासु गुद्धी परेव थिस्ठती, नास दि गुद्धीर युकतस ना, चायुकतस भावना, ना चाभा वैताहा, सांतिर, सांतस सुखम इंद्रियानामी चर्ताम यनमनो अनुविधियते तदस्य हरती प्रज्याम वायुर नाम विवाम विसी तसमा धस्य महाबावो निक्रहीतानी शर्वशा इंद्रियाणी इंदियार थे भ्य इस्तस्य प्रज्या प्रतिष्ट दता या निशाशरो भूता नाम तस्याम जागरती शैयमी ति यस्याम जागरती भूता निशा पष्यतो मुने आपूर मा आणम चल प्रतिष्टम समुद्र मा प्रजुशंती इदता इदत कामा यम प्रजुशंती सर्वेशा शांती माग प्रोतीना काम कामी दूश्री अध्याई के 37 लोग शंपनुवे गीता जी के अब 71 लोग सुनिये बिहाय कामान शर्वान पूमान श्चरती निस्प्रया निर्ममोन रहंकारा सा सांतिम दीग अच्छती एस अब रामी स्थती पार्थने नाम प्राप बिमूल्यादी इस्थत्तोष वास्यामंत काले अपी ब्रह्मा निर्वान रच्छती श्री मदभगवत गीता की दूश्री अध्याय का 72 श्टोक हैं ये संपनुवे ओम तस्दिती श्री मदभग वीता सोपनिकस्व ब्रह्मयत पित्यायाम अब हम इसके हिंदी अध्याय के इस लोगों के हिंदी अध्याय ओम श्री परमात्मने नमा दूसरा अध्याय संजे बोले की पुरूप्त प्रिकार्शी करना करके ब्याप्त और आशुशी पूंग तथा ब्याकुल नेत्रों वाले सोक योगत उस अर्जुन के पती भगवान मन्दूशूतन ने वचनकार हे अर्जुन तम को इस विसम इस्थल में ये अग्यान किस हे तूसे पराप्त हुआ क्योंकि ये ने तो सेज़्ड पूर्शों से आचन किया जै ना स्वर को देने वाला ना कीर्दी करने वाला इसलिए हे अर्जुन ना पूश्यंकता को मत पराप्त हो ये तेरी योग की नहीं है हे प्रंतम तुछ प्रदैकित वलता को त्याकर युद्ध के लिए खड़ा हो तब अर्जुन बोले कि हे मदुशुदन मैं रनभूमी में भीस पिताम है और दोड़ना चार के पती कीस परकार बानों सियद्ध करूंगा क्योंकि हे अर्जुदन ये दोनों ही मेरी लिए पूचनी है इसलिए इन महान वाव गुरुदनों को ना मारकर इस लोग में भीच्चा का अंड़ भी भोगना कल्यान कारक समझता हूँ क्योंकि गुर्जुनों को मार कर भी इस लोग में रुदुर से सनेवे अर्द और कामरो भोगों को तो मैं भोगोंगा ही और हम लोग ये भी नहीं जानते कि हमारे लिए क्या करना सेज्ट है अध्वा ये भी नहीं जानते कि हम जीतेंगे या हमको वो जीतेंगे और जिनकोर हम जी कर मार कर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही दस्ट्राश्ट के पुद्र हमारे सामने खड़े हैं इस तरह से अरजुन जी ने कृष्ण भगवान से कहा इसलिए कायरता रूप दोस करकि उपत हुए सुभावाला और धर्म के विशे में मोच चित हुआ मैं आपको पूचता हूँ कि जो कुछ निश्चय किया हुआ कल्यान का रक्सादन हो वे मेरे लिए कहिए क्योंकि मैं आपका सिस्षिनी हूँ इसलिए आपके सणों मेरे को सिच्छा दीजिए क्योंकि भूमे मैं निश्कंटक धन्धान चंपन राज को और देता हूँ कि स्व अंतर्यामी सीकर्षन माराज के पदिश्पिकार कहे कर फिर श्री भूमिद भगवान से युद्ध नहीं करूँ गया ऐसा इस बस्ट कहे कर अरजुन चुप हो गए इसके उपरांत हे भरत्वन सीध श्टास अंतर्यामी सीकर्षन माराज ने दोनों सिनाओं के बीच में उस सुन युक्त अरजुन को हस्तिव बचन कहे हे अरजुन तूना सोख करने वालों के लिए सोख करता है और पंडितों को इसे बचनों को कहता है परंटु पंडित जन ज क्योंकि आत्मानित है इसलिए सोब करना अत्युक्त है वास्तों में न तो ऐसा ही है कि किसी काल में मैं नहीं था अत्वा तू नहीं था अत्वा ये राजा लोग नहीं रहेंगे और ऐसा भी नहीं है कि इस से आंगे हम सब नहीं रहेंगे किन्तु जैसे जिवात्मा की इस दे मुवित नहीं होता है अर्था जैसे कुमार विवा और जरावस्ता रूप इस तूल सरीर का विकार अग्यान से आत्मा में भासता है वैसी एक सरीर से दूसे सरीर को प्राप्त होना रूप सूल सरीर का विकार भी अग्यान से ही आत्मा में भासता है इसलिए तक तो को जाणने वारा धीर पुरुस इससे में मुभित नहीं होता है हे कुंती बुदु सक्दी कर्मी और शुक दुख को देने वाले इंद्रियों और विश्यों की सहयों तो छारम भांगुर और अनित है इसलिए हे परद्वर सी अरजुन उनको तो सहिन कर क्योंकि हे पुरुसे शुक का ता अस्ति नहीं है और सत का अभाव नहीं है इस प्रकार इन दोनों का ही तत्युग्यानी पुर्सों द्वारा देखा गया है इस न्याए के अंसार नास रहत तो उसको चान कि जिससे यह संपूर जगत प्याप्त है क्योंकि इस अभनासी का पिनास करने का कोई भी यह सब समीर नास्वान कहे गई हैं इसलिए है भाध वर्षिय अर्जुन तु यूद्ध कर झू इस आत्मा को मारने वाला समझता है तदधा जो इसको मारा मानता है वे दूनों ही नहीं जानते हैं क्योंकि यह आत्मा ना मारता है और ना मारा जाता है या आत्मा किसी काल में भी ना जन्मता है और ना मरता है अध्वा नहीं आत्मा हो करके फिर होने वाला है क्योंकि ये अजन्मा, नित्ध, स्वास्वत और पुरातन है सरीर के नास होने पर भी ये नास नहीं होता है हे पृधापुतर अर्जुन जो पुरुष इस आत्मा को नाजरत, नित, अजन्मा और अप्या जानता है वो पुरुष कैसे किसको मरवाता है और कैसे किसको मारता है और यदि तुम कहे कि मैं तो सरीरों की व्योग का सोब करता हूं तो ये भी उचित नहीं है क्योंकि जैसे मनुष पुराने वस्तरों को त्याग कर दूसरे नए वस्तरों को गहन करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने सरीरों को त्याग कर दूसरे नए सरीरों को प्रत होती है हे अरजुन इस आत्मा को सस्तरादी काट नहीं सकते और इसको आग जला नहीं सकती इसको जलगीला नहीं कर सकते और वाई शुखा नहीं सकते क्योंकि ये आत्मा अजेद है आत्मा अध्याय है अकलेद और असोक है तथा ये आत्मा निसंदे नित्त सर व्यापक अचल इस्थर रहने वाला और सनातन है ये आत्मा अव्यक्त अर्थात इंदियों का आविशे और ये आत्मा अचिंद अर्थात मन का आविशे और ये आत् अर्थात ना बदनने वाला कहा गया है इससे हर जुन इस मात्मा को ऐसे जानकर तु शोग करने की योग नहीं है अर्था तुझे सोग करना अचित नहीं है यदि तु इसको सदा जन्मने और सदा मनने वाला माने तो भी है अर्जुन इस प्रिकार सोग करने की योग नहीं है नहीं है ये भी इस माधिकों के सरीर माया मैं होने अनित हैं इस से सरीरों के लिए भी सोख करना उचित नहीं है क्योंकि हे अरजुन शंपूर प्राणी जन्म से पहले बिना सरीर वाले और मन्ने के बाद भी बिना सरीर वाले ही हैं केवल बीच में ही सरीर वाले प्रतीत होते ह फिर उस पिसे में क्या चिंता है हे अरजुन ये आज तत्व बड़ा गहन है इसलिए कोई महापुरुस ही इस आत्मा की आश्चर की जो देखता है और वैसे ही दूसरा कोई महापुरुस ही इस आश्चर की जो इसकी तत्व को कहता है और दूसरा कोई इस आत्मा को आश्चर की जुन सुनता है और कोई कोई सुनकर भी इस आत्मा को नहीं जानता है हे अर्जुन यह आत्मा सबके सरी में सदा ही अवध है इसलिए शंपून भाबुत प्राणियों के लिए तूँ सोग करने के योक नहीं है और अपने धर्म को देख कर भी तूबह करने के युक नहीं है क्योंकि धर्म युक्त युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्याण कारक करतब छत्री के लिए नहीं है ये पार्थ अपने आप प्राब्थ हुए और खुली वेश्वर के ध्वारूप इस बिकार के युद्ध को भागवान चत्री लोगी पाते हैं और ये दूद्ध धर्म युद्ध संग्राम को नहीं करेगा तो सर्म धर्म को खोकर और कीर्थी को खोकर बाप को प्राप्थ होगा और सब लोग तेरी भौल काल तक रहने वाली अब कीर्थी को भी कतन करेंगे और वे अब की कीर्थी माननी पुर्ष के लिए मरन से भी अदिकुली होती है और जिनकी तु भहुत माननी होकर भी अब तुछता को प्राप्थ होगा बेमार्थी लोग तुझे भै के कारण युद से उप्राप्थ हुआ मानेंगे और तेरे बैरी लोग तेरे सामर्थ के निंदा करती हुए बहुत से ना कहने युग बचनों के कहेंगे फिर उसी अथिक दुग्या होगा इससे युद करना तेरी लिए सप्रकार से अच्छा है क्योंकि या तो मरकर स्वर्व को प्राप्थ होगा अत्वा जीत कर प्रतवी को भोगेगा इससे है अरजुन युद के लिए निश्यवाला होकर खड़ा हूँ यदि तुझे शुर्वत था राज की इच्छा ना हो तुभी शुक्त लाभानी और जैपराजय को समान समझ कर उसकी उपरांत युद के लिए त्यान हो इस प्रकार युद करने से तुँ पाप को प्रात नहीं होगा हे पार्थ ये मुद्धी ते लिए ग्यान युग की बिशे में कही गई है और इसी को अब निसकाम कर्म युग की बिशे में सुन जिस मुद्धी से युगत हुआ तो कर्मों के बंदन को अच्छी तरह से नास करेगा इस निसकाम कर्म योग में आरम का अर्थात बीच का नास नहीं है और उल्टा फलों दोज भी नहीं होता है इसलिए इस निसकाम कर्म योग रूप धर्म का थोड़ा भी साधन चर्म लत्य रूप महान फैसे उधार कर देता है हे अर्जुन इस कल्याण मार्ग में निस्जात्म पुंती एकी है और अक्यानी सकामी पुरसों की पुंतियां बहुत बेदो वाली अनमद होती है हे अर्जुन जो सकामे को उसकी वल फर्शूती में परीद रखने वाले और सर कोई परमसेस्ट मानने वाले इससे बढ़कर और कुछ नहीं है ऐसे कहने वाले हैं वे अब वे की जन्म रूप कर्म फल को देने वाली और भोग तथा ऐसर की प्रात्र के लिए बहुत से क्रियाओं के पिस्तार वाली इस प्रकार के जिस दिखाऊ सोभा युक्त बारी क्यों कहते हैं उस बाणी द्वारा हरी में चित्त वाले तथा भोग और ऐसर में आसकती वाले उन पुर्षों की अंताकर में निश्चात्म भूती नहीं होती है हे अर्जुन सब बेद तीनों गुरों के कारूप शंशार को बिसे करने वाले अर्थार प्रिकास करने वाले इसलिए तुम आसंसारी अर्थार दिसकामी और सुप दुखादी तुन्दो से रहत नित्यबस्तों में इस्तित तथा योग छेम को ना चाहने वाला और आप परायन हो क्योंकि मनुस का सब और से परकूर जलासे के प्राप्त होने पर छोटे जलासे में जितना प्रोजन रहता है अच्छी प्रकार ब्रह्मा को जानने वाले ब्रह्मार का भी सब बेदों में उतना ही प्रोजन रहता है अथार जैसे बड़े जलासे के प्राप्त होने पर जल के ये छोटे जलासियों की आउस्यक्ता नहीं रहती वैसे ही ब्रह्मा नंद की प्राप्ति होने पर आनद के लिए फिर पेदों की आउस्यक्ता नहीं रहती है इससे तेरा कर्म करने मातर में ही अधकार होगे, फल में कभी नहीं और तु कर्मों के फल की वासना वाला भी मत हो, क्योंकि तद तेरी कर्म ना करने में भी प्रीत ना होगे है धनन जय, आसकती को त्याक करता थथा सिति और असिति में समान अत्ति वाला और योग में इस्तित हुआ कर्मों को कर, ये समत्त भाव ही योग नाम से कहा जाता है, इस समत्त परुब भुध्धी योग से सकाम कर्म अत्यन तुच है इसलिए हे धरंजय समत्य बुध्धी योग का आश्रे ग्राण कर क्योंकि भल की वासना वाले अतित दीन है समत्य बुध्धी योग स्पुर्ण पाप दोनों को इस लोग में ही त्याग देता है अर्थास उनसे लिपाए मान नहीं होता है इससे समत्य बुध्धी के लिए ही सेश्टा कर ये समत्य बुध्धी रूप योग ही कर्मों में चतुर्ता है अर्थात कर्म बंदा से चूटने का उपाए क्योंकि बुध्धी योग युक्त ग्यानी जन कर्मों से उत्पन होने वाले फल को त्याकर जन्म रूप बंदा से छूटी हुए निर्दोश अर्थात अमरत मैं परंपत को प्राप्त होते हे अर्चुन जिस कार में तेरी बुद्धी मोय रूप दरदल को बिल्कुल दर जाएगी तब तु सुनने योग और सुने हुए के बैराप को प्राप्त होगा जब तेरी अनेक प्रकार के से दान्तों को सुनने से बिचलेत हुए बुद्धी परमात्मा के सुरूप में अचल और स्थरों कर ठहर जाएगी तब तु समत्त रूप योग को प्राप्त होगा इस प्रकार भगवान की पसलें को सुनकर अर्चुन ने पूचा हे केसों सदाधी में इस्तर बुद्धी वाड़े पुर्शों का क्या लग चाने और इस्तर बुद्धी वाला पुरुष कैसे बोलता है कैसे वैड़ता है कैसे चलता है इसकी उपरांद श्रीर कुष्ण महराज बोले है अरजुन जिस काल में ये उस मन में इस्तित संपूर कामनाओं को ध्याग देता है उस काल में आत्मा से ही आत्मा में संतुष्ट हुआ इस्तर बुद्धी वाला पुरुस कहा जाता है दुखों की प्राप्ती में उद्धेक रहत मन है जिसका और सुखी की प्राप्ती में दूर हो गई है इस प्रहा जिसकी ततर नस्ठ हो गए है राग भै और गरोध जिसके ऐसा मूनि इस्तर बुद्धी कहा जाता है जो पुरुष सर्वत्र इसने ही रहत हुआ उन-उन सुबत अधा असुबस्तों को प्राग होकर ना प्रसन होता है और ना देश करता है उसकी बुद्धी स्थेर है और कचुवा अपनी अंकों को चैसे समय लेता है वैसे पुरुष जब सब और से अपनी इंद्रियों को इंद्रियों के विश्यों से समय लेता है तब उसकी बुद्धी स्थेर होती है जद्यपी इंद्रियों के द्वारा विश्यों को ना ग्रहन करने वाले पुरुस के भी किवल विशय तो निर्वत हो जाते हैं पर न तो राग नहीं निर्वत होता है और इस पुरुस का तो राभ भी बर्मात्मा को सच्छात करके निर्बत्त हो जाता है और हे अरजुन जिससे कि यतन करते हुए पुत्तिमान पुरुस के भी मन को ये प्रम्थन सुभा वाली इंद्रियां बलात हर लेती है इसलिए मनस को चाहिए कि उन सपुन इंद्रियों को बस में करके समाहित चित हुआ मेरे परायन इस्तित होवे क्योंकि जिस पुरुस के इंद्रियां बस में होती है उसकी ही भुत्ति इस्तिर होती है हे अर्जुन मन सहत इंद्रियों को बस में करके मेरे परायना होने से मन के द्वारा विश्यों का चिंतन होता है और विश्यों को चिंतन करने वाले पुरुष की उन विश्यों में आसकती हो जाती है और आसकती से उन विश्यों की कामना उत्पन होती है और कामना में बेगने पढ़ने से कुरोध उत्पन होता है कुरोध से अबिबेग अर्थात मूर भाव उत्पन होता है और अबिबेग से इस्मन सकती ब्रहमित हो जाती है और इस्मती के ब्रहमित होती ही जाने से बुद्धी अर्थात ग्यान सकती का ना सो जाता है इंद्रियों द्वारा भीश्यों को भोकता हुआ अन्ताकर्ण की प्रसंता अर्थाद स्वच्छता को प्राप्त होता है उस निर्मन्ता की होने पर उसके शंपून दुखों का अभाव हो जाता है और उस पिसंद्ध वाले प्रुष की प्रुष की प्रुष की प्रुष की प्रुष को कभी सांती भी प्राप्त नहीं होती है फिर सांती रहत प्रुष को कैसे हो सकता है क्योंकि जल्मे नवाई उनाव को जैसे हर लेता है वैसी विश्यों में बिचरती हुई बुद्धी इंद्रियों के बीच में जिस इंद्रियों के साथ मन रहता है वे एक ही इंद्री इस अयोक्त पुरुष की बुद्धी को घरन कर लेती है इसे हे माहो भाहो जिस पूरुस की इंद्रियास सब प्रकार से इन्रियों के बिश्यों से बस में की होती है उसकी बुत्ति इस्तिर होती है और है अरजू शंपोर भूध प्राणी के लिए जो रात्री है उस नित्त सुद्ध सुरू पर्मान अंद में भगवान को प्राप्त भी हुआ योगी पुरुष जागता है और जिस नासवान छड़मंगूर सांसारिक सुप में सब भूत प्राणी जागते हैं तत्त को जानने वाले मुनी के लिए वैरात्री है जैसे सब और से पर्फूर अचर पतिस्टा वाले समुत्र के पति नाना नदियों की चल उसको चलाय मान ना करते हुए समा जाते हैं जैसे ही वैसे जिस इत्त स्तर वुद्धी पुरुष के पति शंपूर भो किसी प्रकार का विकार उत्पन के बिना ही समा जाते है वै पुरुष परम सांती को प्राप्त होता है ना कि भोगों को चाहने वाला क्योंकि जो पुरुष पूर कामनाव को द्याग करमंता रहित और अहिंकार रहित इस प्रा रहित हुआ वर्टता है वै सांती को प्राप्त होता है हे अर्जुन ये ब्रह्मा को प्राप्ट कोई पुर्स की इस्तिती है इसको प्राप्ट होकर योगी कभी मोहित नहीं होता है और अंतकाल में भी इस निस्टा में इस्तित होकर ब्रह्मान अंतकों प्राप्ट हो जाता है इती स्री मद भगवत गीता रोपी उपनसद एम्प्रम्म पित्या तथा योग सास्तर बिस्यक स्री कजन और अरजुन के समवाद में सांख योग नामक दूसरा अध्याय समाप्त हुआ स्री मद भगवत गीता का दूसरा अध्याय समाप्त हुआ बोलिए जै स्री राधे कृष्णा